हेलो डियर, welcome करता हूं आप सभी को यूट्यूब चैनल Nursing Gyan में। और आप देख रहे हैं GNM second year के mental health nursing के वीडियो नंबर पच्चीसवां। ओके, तो आप लोग वीडियो को अच्छे से देखिएगा, बहुत ज़बरदस्त प्रश्न लेकर आए हैं। यह प्रश्न आपके लॉन्ग क्वेश्चन में बार बार पूछा जाता है, तो चलिए हम लोग देखेंगे। आप लोग को कॉमन तरीके पे मैं बता दूं, यह क्वेश्चन होने वाला है आपको कि जो मनोरोग होता है, जो मानसिक रोग होता है, उसको कितने प्रकार से, कौन कौन से विधि से हम उपचार कर सकते हैं एक मानसिक रोगी को। मतलब हॉस्पिटल में जब कोई पेशेंट जाता है, खासकर मानसिक रोगियों वाला, तो उसके लिए कौन कौन से जो है ऑप्शन रहते हैं इलाज करवाने के, कौन कौन से विधि है जिसके जरिए वह अपना मानसिक रोगों का इलाज करवा सकता है, तो उसी विधि को आपको चर्चा करना है। साथ में इन विधियों में एक विधि जो है आप लोग को मैं बता दूं कि इसी mental health nursing में हमें psychopharmacology के बारे में पढ़ना है। psychopharmacology के बारे में होता है, जैसा कि जानते हैं, फार्मेकोलॉजी होगा तो औषध विज्ञान हो जाएगा, वहाँ पे टोटल औषधि के सभी प्रकार के औषधि के बारे में पढ़ाई होगा। लेकिन यहाँ पे साइको लग गया है तो यह जो है मन से रिलेटेड हो गया, मानसिक से रिलेटेड औषधि हो गया, समझ गए। तो मानसिक औषधि, समझ गए ना, मनो जो है मनो औषधि, समझ गए, मनो औषधि विज्ञान, मतलब इसमें मानसिक औषधि के बारे में जो अध्ययन किया जाएगा, इसके प्रभाव, इसके दुष्प्रयोग, समझ गए, इसके तमाम चीज़ों के बारे में जो अध्ययन किया जाएगा वही psychopharmacology है। अब ये psychopharmacology यानी मनोरोग के लिए कौन कौन से औषधियाँ हैं, कितने प्रकार के, उन सभी औषधियों को वर्गीकरण भी करना है और इसमें नर्स के क्या क्या भूमिका होते हैं यह psychopharmacology में बताना है। चीज़ें समझ गए, चलिए देखते हैं। आपको सबसे पहले समझना होगा कि यह psychopharmacology होता क्या है। क्वेश्चन आपसे डायरेक्ट ये भी पूछ देगा कि psychopharmacology होता क्या है। इसमें सभी साइको जो साइकोटिक दवाइयां हैं उसका वर्गीकरण करें और साथ में नर्स के भूमिका बताएं इन दवाइयों में। तो चलिए सबसे पहले समझिए यह psychopharmacology होता क्या है। औषधि विज्ञान, देखिए यह औषधि विज्ञान का एक शाखा है। चूँकि हम लोग जानते हैं कि अलग अलग दवाइयाँ होते हैं, समझ गए, वोमिटिंग के लिए अलग, दर्द के लिए अलग, उसी प्रकार से किसी को जो है बॉडी में कंपन होता है, ट्रिमर होता है, उसके लिए अलग होता है। बहुत सारे दवाइयाँ हैं, एलर्जी के लिए अलग कैटेगरी के दवाइयाँ हैं, तो अलग अलग प्रकार के दवाइयाँ हैं। उसी लिए हमारा साइकोलॉजी जो कहता है, जो मेंटल रोग है, इसमें भी अलग अलग रोग होता है, तो अलग अलग दवाइयाँ भी हैं सबके लिए अलग अलग प्रकार का। तो इन्हीं दवाइयों के वर्गीकरण जो है हमको बताना है और साथ में ये बताना है कि यह psychopharmacology, साइको मतलब क्या होता है, मानसिक, ठीक है, मनो मनो मतलब मन, समझ गए, और फार्मेकोलॉजी मतलब औषधि विज्ञान, यानी मन के लिए, मानसिक रोगों के लिए औषधि विज्ञान, समझ गए ना। तो औषधि विज्ञान की वह शाखा जहां जिसके अंतर्गत हम साइकोटी साइकोट्रोपिक ड्रग अर्थात व्यक्ति के मानसिक व्यवहार को नियंत्रित करने वाली औषधीय के प्रभावों व दुष्प्रभावों का अध्ययन किया जाता है, इसी को हम लोग psychopharmacology कहते हैं।
अब औषधि विज्ञान का मतलब होता है कि इनमें सभी औषधियों का अध्ययन होता है, सभी प्रकार के औषधियों का। अब इन औषधि विज्ञान में ब्रांच है साइकोलॉजी। साइकोलॉजी एक अलग आपका शाखा है, समझ गए। तो इन औषधि विज्ञान में उस शाखा के अध्ययन करते हैं जो साइकोट्रोपिक ड्रग के अंतर्गत आते हैं, जो मानसिक रोगियों के लिए जो ड्रग होता है उसके नियंत्रण, उसके प्रभाव और दुष्प्रभाव के अध्ययन किया जाता है। लॉजी मतलब क्या होता है? अध्ययन करना, समझ गए, अध्ययन करना ही होता है। तो यही psychopharmacology यानी मानसिक रोगियों के लिए जो औषधि होता है उसके दुष्प्रभाव और प्रभाव का अध्ययन जो है इस psychopharmacology में किया जाता है। साइको मतलब मतलब साइको मतलब इसका मीनिंग ही होता है कि मानसिक, मतलब मानसिक रोगी, समझ गए। साइको मतलब मानसिक रोगी, और उसके लिए जो दवाइयाँ है वह जो है आपको दवाइयाँ फार्मेकोलॉजी होता है। तो मानसिक रोगियों के लिए जो दवाई है और जिसका अध्ययन और उसका दुष्प्रभाव और प्रभाव का जो अध्ययन किया जाता है वही psychopharmacology होता है। समझ गए चीज़ों को? चलिए ये समझ गए। अब ये जो साइकोट्रोपिक ड्रग या इसी को जो है वह औषधि, वह ड्रग रासायनिक पदार्थ है जिनका उपयोग व्यक्ति के व्यवहार व मानसिक क्रियाओं को नियंत्रित रखने व मनोरोग के उपचार में किया जाता है। अब जहां भी आप साइकोट्रोपिक सबस्टांस देखिएगा तो समझ जाइएगा कि वो ये मानसिक रूप को क्या करता है, मानसिक व्यवहार को जो है नियंत्रित करता है, ठीक है ना। तो साइकोट्रोपिक यही ड्रग होता है जो मानसिक रोगियों को दिया जाता है। अब आप लोग को पता है, चाहे वह एंजाइटी हो, चाहे वह मेनिया हो, चाहे वो स्किजोफ्रेनिया हो, कुछ भी कोई भी मानसिक रोग हो, लेकिन उसके अंदर जो दवाई उपयोग होगा वह साइकोट्रोपिक ड्रग ही होता है। यह साइकोट्रोपिक ड्रग जो होता है यह एक औषधि होता है जो मानसिक रोगियों को उसके व्यवहार, उसके मानसिक क्रियाओं को नियंत्रण करने के लिए दिया जाता है। जाहिर सी बात है जो मानसिक रोगी होता है वो क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा उग्र हो सकता है, काफ़ी ज़्यादा दुखी, काफ़ी ज़्यादा जो है हंसमुख, काफ़ी ज़्यादा जो है बोलने वाला, नींद नहीं आएगा। मानसिक रोगियों को ही ना होगा, उत्पात मचाएगा। तो नॉर्मली उसके व्यवहार और को नियंत्रित करने के लिए, उसके मानसिक क्रियाओं को नियंत्रित करने के लिए ही यह जो है साइकोट्रोपिक ड्रग होता है और यही ड्रग जो है हमारा psychopharmacology में यूज होता है। चीज़ों को समझ गए। चलिए, अब कोई भी दवाई होता है वह रासायनिक पदार्थ का ही बना होता है एलोपैथिक में, समझ गए। अब देखिए यहाँ पे है मनो औषधियों का वर्गीकरण, वही है ना, साइकोट्रोपिक ड्रग कहिए, साइकोट्रोपिक ड्रग कहिए या psychopharmacology कहिए, इसके क्लासिफिकेशन अलग अलग वर्गीकरण किया गया है। ओके, आगे देखिए, पहला वर्गीकरण है ए एंटी साइकोटिक। अब आप लोग को पता होगा एंटी मतलब होता है क्या चीज़, विरुद्ध काम करने वाला। साइकोटिक वही होता है या ये न्यूरोलेटिक, ये समझिएगा। साइकोटिक दवाइयों को जो है हम लोग क्या कहते हैं, साइकोटिक, साइकोट्रोपिक नहीं है, यह साइकोटिक है।
साइकोट्रोपिक जो होता है इसी को हम लोग न्यूरोलेप्टिक कहते हैं। यह क्वेश्चन इस बार पूछा गया था एम पी में ऑब्जेक्टिव में कि साइकोटिक दवाइयों को और दूसरा नाम से क्या जानते हैं, तो न्यूरोलेप्टिक, यहाँ पे देख लीजिए न्यूरोलेप्टिक इसको कहते हैं। तो एंटी साइकोटिक होता है एक, एक होता है डिप्रेशन से बचाने की जो दवाइयाँ होता है उसे एंटी डिप्रेसेंट कहते हैं, या इसी को एंटी मेनिक दवाई भी कहते हैं। ओके, मन को स्थिर करने वाला, मन को नियंत्रित करने वाला जो दवाइयाँ होता है उसे मूड स्टेबलाइजर ड्रग्स कहते हैं, याद रखिएगा। चिंता विरोधक एंटी एंजाइटी ड्रग्स का मतलब होता है कि जो चिंता के विरुद्ध में काम करे। अगर किसी पेशेंट को बहुत ज़्यादा चिंता सताता हो, डर सताता हो, तो उसे चिंता विरोधक दवाइयाँ एंटी एंजाइटी ड्रग दिया जाता है। Anti epileptic, anti anti epileptic होता है, देख लीजिए एंटी एपिलेप्टिक, यह जो होता है जिसको मूर्छा आता है, मिर्गी आता है, उसको कंट्रोल करने के लिए यह एंटी एपिलेप्टिक ड्रग्स दिए जाते हैं। आगे देखिए एफ नंबर है एंटी पार्किंसन ड्रग। अब एंटी पार्किंसन ड्रग जो होता है यह उसको दिया जाता है, ये ड्रग जो मान गए ऊपर में जितना भी ड्रग देखे हैं ना, चाहे एंटी डिप्रेसेंट हो, एंटी एंजाइटी हो, या साइकोटिक ड्रग हो, या एंटी एपिलेप्टिक ड्रग हो, तो वो मानसिक रोगी को जो दवाई दिया जाता है मनोरोग वाला, अगर उस दवाई से कोई साइड इफेक्ट होता है तो उस साइड इफेक्ट को बचाने के लिए यह एंटी पार्किंसन दवाई होता है, समझ गए। एक पार्किंसन डिजीज भी होता है और यह जो है उसी पार्किंसन डिजीज के विरुद्ध में काम करता है, और साथ में यह जो है मनोरोग से मनोरोग के दवाई से होने वाले साइड इफेक्ट के विरुद्ध में भी काम करता है, समझ गए। तो यह एंटी पार्किंसन दवाई, कुल यह छः वर्गीकरण है, मैंने आपको बता दिया। अब हम लोग यहाँ पे टोटल इंग्लिश दे रखे हैं, यह सारा का सारा इंग्लिश है। अब आपको मैं एक एक करके सभी दवाइयों के बारे में बताऊँगा, एग्जाम्पल भी बताऊँगा, चूँकि एग्जाम में आपसे पूछेगा कि ये दवाइयाँ किस काम में आता है, इसमें नर्स का प्रभाव, नर्स के जिम्मेदारी बताए। तो नर्स का जिम्मेदारी मुख्यतः दवाई देने में ही होता है कि पेशेंट को कब दवाइयाँ देनी चाहिए, पेशेंट को किन किन बातों को ध्यान में रखते हुए दवाइयाँ देंगे, समझ गए ना। तो ये सब दवाइयाँ जो है ध्यान में रखते हैं। तो मनोरोग अब आया हमारा एक इम्पोर्टेंट, वो तो psychopharmacology समझ गए, कितने प्रकार के जो है आपको मनोरोग के लिए दवाइयाँ हैं वो भी समझ गए। अब हम लोग समझेंगे कि कितने प्रकार से उपचार संभव है एक मनोरोग का। अगर किसी व्यक्ति में कोई मानसिक रोग होता है तो उसको कितने प्रकार से जो है कितने उपचार की पद्धतियां हैं जिसको हम इलाज करवा सकते हैं। तो चलिए उसी को हमको वर्णन करना है अब। ओके, यहाँ पे स्पष्ट है मानसिक रोगों के उपचार की विधि। मानसिक रोगों के उपचार की कौन कौन सी विधि है, उस विधि को जो है हम यहाँ पे डिस्कस करने अब चलते हैं। मनोरोग के उपचार हेतु विभिन्न प्रकार की उपचार पद्धति का प्रयोग होता है। उपचार हेतु प्रयुक्त विधियाँ निम्न है। My dear, अनेकों प्रकार है, मैं आपको अभी ही बता देता हूँ। एक प्रकार होता है औषधि के द्वारा, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, psychotherapy, सॉरी फार्म फार्मोथेरेपी कहते हैं, ड्रग थेरेपी कहिए या इसी को फार्मेकोलॉजी कहिए, समझ गए। तो पहला होता है psychopharmacology, समझ गए, पहला पॉइंट जिसमें दवाई के द्वारा ठीक किया जाता है।
दूसरा होता है psychotherapy होता है। psychotherapy होता है जिसमें मनोचिकित्सक जो होते हैं वह थेरेपी प्रदान करते हैं मानसिक रोगों को, तो दूसरा ये हो गया। तीसरा होता है my dear, अगर दवाई भी काम नहीं करे, psychotherapy भी काम नहीं करे, तो उससे जो है हम लोग क्या करते हैं, ई सी टी देते हैं। और यह ई सी टी काफ़ी उपचार जो है इसमें करंट प्रवाह करके दिमाग में झटका दिया जाता है, जिससे व्यक्ति के जो है झटका के थ्रू जो है व्यक्ति को शांत किया जाता है। तो वह ई सी टी लास्ट सिचुएशन होता है देने का। अगर कोई पेशेंट को दवाई से भी कंट्रोल ना हो, psychotherapy से भी कंट्रोल ना हो, तो लास्ट में उससे जो है करंट दिया जाता है दिमाग में ई सी टी के द्वारा। ओके, तो चलिए इसी सब प्रयोग को देखते हैं। उपचार के विधि में पहला विधि है फार्माकोथेरेपी, जिसे ड्रग के द्वारा थेरेपी भी कहते हैं, दवाई के द्वारा भी। दूसरा है psychotherapy यानी मनोचिकित्सक, और तीसरा है sometic therapy, यानी sometic therapy को हम लोग ब्रेन स्टिमुलेट ट्रीटमेंट भी कहते हैं, बी एस टी भी कहते हैं, ब्रेन स्टिमुलेशन ट्रीटमेंट भी कहते हैं। ओके, कोई दिक्कत नहीं, आगे चलिए। कहता है उपचार हेतु इन विधियों में से किन्हीं एक या मिलीजुली विधियों का प्रयोग होता है, इन विधियों का वर्णन निम्न प्रकार है। कहता है कि उपचार हेतु इन विधियों में से किन्हीं एक या मिलीजुली विधियों का प्रयोग होता है, इन विधियों का वर्णन निम्न प्रकार है। अब अलग अलग तीनों विधि ऊपर में बता दिए। अब ये विधि में से जो विधि पेशेंट के लिए उपयुक्त होता है उस विधि को जो है किया जाता है, चाहे ड्रग थेरेपी हो, चाहे जो है चाहे जो है psychotherapy हो, या फिर जो मैंने तीसरा आपको बताया यहाँ पे brain somatic therapy. Somatic therapy में दो थेरेपी आता है, एक ई सी टी आता है और एक आपका और आता है जिसको हम लोग देखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए मैंने ये बता दिया कि इस उपचार की विधि में, मानसिक रोगों के उपचार की विधि में किन्हीं एक विधि का या फिर मिली जुली विधियों का प्रयोग किया जाता है। ओके ना, चलिए देखते हैं। अब पहला हम लोग देखे हैं ड्रग थेरेपी। अब ड्रग थेरेपी में होता क्या है, आप लोग को पता है कि मनोरोग के उपचार में ड्रग प्रयोग से लक्षणों में कमी आती है, तीव्र लक्षणों को नियंत्रित किया जाता है, वह स्वास्थ्य सुधार में मदद मिलती है। कई मनोरोग में इसे उपचार की फर्स्ट लाइन की तरह प्रयोग किया जाता है। My dear, drug therapy होता है जो यह जो है एक प्रकार से किसी भी मनोरोग होता है ना, तो पहले उसमें दवाई ही दिया जाता है, दवाई देता है जिससे पेशेंट को नींद आता है, मन शांत होता है, ज़्यादा सोच विचार नहीं करता है, जिससे पेशेंट जो है रिलैक्स फील करता है, समझ गए। तो ड्रग थेरेपी में नॉर्मली पेशेंट के जो लक्षण होते हैं मानसिक रोग को, उसको कम किया जाता है, व्यवहार को नियंत्रण किया जाता है और स्वास्थ्य में सुधार जो है पेशेंट को देखने को मिलता है ड्रग दवाई देने से। लेकिन हल्का फल्का अगर है मानसिक रोग तो ड्रग काम कर जाता है, पेशेंट ठीक भी हो जाता है कुछ दिन दवाई लगातार लेने से। लेकिन अगर यह बीमारी खतरनाक होता है, बहुत ज़्यादा भयानक होता है, तो फिर उस पेशेंट को जो है सोमेटिव थेरेपी देते हैं, जिसमें ई सी टी करंट लगाते हैं, क्योंकि उस पेशेंट को दवाई कोई फ़ायदा करता नहीं है, दवाई कारगर होता नहीं है, दवाई से वो कंट्रोल हो नहीं पाता है, तो ये चीज़ें होता है, समझ गए।
अब कोई भी मानसिक रोग होता है पहले उसको दवाई दिया ही जाता है, समझ गए। पहले दवाई इसीलिए दिया जाता है ताकि जो लक्षण ज़्यादा हो उस लक्षण को कम किया जाए, कंट्रोल किया जाए और फिर आगे कुछ और थेरेपी दिया जाना हो तो उसको दिया जाए। तो इसीलिए इसे जो है फर्स्ट लाइन मेडिसिन भी कहा जाता है ड्रग थेरेपी को। ड्रग थेरेपी को फर्स्ट लाइन उपचार भी कहा जाता है क्योंकि प्रथम बार कोई भी मानसिक रोगी होता है उसको दवाई ही दिया जाता है। ऐसा नहीं होता है कि कोई भी मानसिक रोग आया डायरेक्ट उसको ई सी टी लगा दिए, करंट दे दिए या psychotherapy देने लगे, समझ गए। नहीं, पहले पहले उसको दवाई ही दिया जाता है। दवाई देकर देखा जाता है कि क्या पेशेंट को नॉर्मल हो रहा है, उसके व्यवहार में कंट्रोल हो रहा है, क्या उसके स्वास्थ्य में सुधार मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। तो यह दवाई पहले दिया जाता है और इसीलिए इसे फर्स्ट लाइन उपचार भी कहा जाता है। ओके, कॉमन साइकेट्रिक मेडिसिन के प्रकार है। अब कुछ जो साइकेट्रिक दवाई है उसके जो है कुछ दवाई यहाँ पे है। अब देखिए यहाँ पे एक है आपका एंटी डिप्रेसेंट। एंटी डिप्रेसेंट अभी ऊपर मैंने बताया एंटी साइकोटिक दवाई में, साइकोट्रॉपिक दवाई में कौन कौन से मैंने बताया, anti depressant, anti anxiety, anti epileptic, anti Parkinson, ठीक है। उसी प्रकार से मैंने आपको और भी दवाइयाँ का वर्गीकरण बताया है। तो यह दवाई वाला ही फार्मेकोलॉजी वाला जितना बताया ना वह सब प्रथम जो है इसी प्रकार के ड्रग थेरेपी में आ जाएगा। अब एंटी डिप्रेसेंट जो दवाइयाँ होता है वह डिप्रेशन में कमी लाती है, व्यक्ति इससे रिलैक्स महसूस करता है। ओके, अब जो एंटी डिप्रेसेंट जो डिप्रेशन वाले दवाइयाँ होते हैं उसे तीन कैटेगरी में विभाजित किया गया है। एक होता है टी सी ए जिसे ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट कहते हैं। ओके, उसके बाद होता है S S R I selective reuptake, ठीक है, सेलेक्टिव सेरोटोनिन रिहेबिलिटेट इनहिबिटर इसे कहते हैं। ओके, और एक होता है एम ए ओ आई, एक होता है M A O I monoamine oxide inhibitor होता है, समझ गए। तो एम ए ओ आई याद रखिएगा, एस एस आर आई याद रखिएगा, टी सी ए याद रखिएगा, यही तीनों ग्रुप के दवाइयाँ जो है दिया जाता है पेशेंट के हिसाब से। ओके, अब देखिए टी सी ए में ये सारे दवाई हैं, एस एस आर आई में ये दवाई है और एम ए ओ आई में ये दवाई है। तो इस सब चीज़ों को ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। कम से कम एक एक दो दो याद सब में याद कर लीजिएगा दवाई के नाम। टी सी ए में इमिप्रामाइन, ठीक है, नॉर्ट्रिप्टिलिन है। एस एस आर आई में है फ्लूजेटाइन, पैरोक्जेटिन है और एम ए ओ आई में है फेनेलजाइन और आइसोकार्बाजाइड, ठीक है, याद रखिएगा। तो यह कुछ दवाई है M A O I, S S R I, T C A, anti depressant दवाई है। दवाई के नाम जरूर याद करिएगा। आगे है एंटी एंजेलाइटिक, एंजियोलाइटिक है। एंजियोलाइटिक जो एंजाइटी को कम करता है या इसे जो है ट्रैंक्विलाइजर भी कहते हैं और इसे एंजाइटी को कम करता है। एंजियोलाइटिक जो होता है ना, यह घबराहट रोधी दवाइयाँ होता है। इसमें एंजाइटी में घबराहट ही होता है तो यह एंजाइटी को कम करता है। अतः इस प्रकार के विकार जो होता है जनरलाइज के एंजाइटी में, पैनिक एंजाइटी में, फोबिक यानी डर में, ये सब में इसका उपयोग किया जाता है।
इसके अलावा इसका उपयोग जो है नींद की समस्या में भी किया जाता है। उदाहरण के लिए जो एंटी एंजाइटी ड्रग है वह है आपका एल्प्राजोलम, डाइजापाम, लोरेजापाम, क्लोनाजेपाम, फ्लूराजेपाम। तो जितना भी लास्ट में पाम वाला आ जाएगा या एल लैम वाला आ जाएगा तो समझ लीजिएगा यह एंटी एंजाइटी ड्रग है, समझ गए। जैसे क्लोनाजेपाम, लोराजेपाम, डाइजेपान, ठीक है, एल्प्राजोलम और फ्लूराजेपाम। यह जेपाम वाला और लैम वाला जितना भी है यह सब एंजियोलाइटिक ड्रग होता है जो एंजाइटी से बचाता है, समझ गए। चलिए अब दूसरा दवाई हम लोग ऊपर देखे थे मूड स्टेबलाइजर ड्रग। अब ये जो मूड स्टेबलाइजर ड्रग होता है यह सब हम क्या पढ़ रहे हैं, दवाई। ये अभी दवाई के द्वारा उपचार है, फिर psychotherapy देखेंगे, फिर sometic therapy देखेंगे। तो पहले हम दवाई वाला ही देख रहे हैं कि कौन कौन से किस किस प्रकार के दवाई होता है। तो मूड स्टेबलाइजर ड्रग जो कि मन को स्थिर करता है, व्यवहार को, भावनाओं को नियंत्रित करता है, और इसका प्रयोग जो है मैनिक एपिसोड और डिप्रेशन में इसका इलाज के लिए किया जाता है। वो जो है मूड स्टेबलाइजर दवाइयाँ कहलाता है। जाहिर सी बात है मूड स्टेबलाइजर मतलब मन को स्टेबल करने में, स्थिर करने में, व्यवहार को नियंत्रित करने में, भावनाओं पर काबू लाने में जो है यह जो है मूड स्टेबलाइजर के रूप में काम करता है, और यह मैनिक एपिसोड में, डिप्रेशन में इसका जो है काम आता है। ओके, मूड स्टेबलाइजर के रूप में lithium carbonate, sodium val val valproate, carbameza carbamazepine, ठीक है, लैमेट्रोजिन, ये सब याद रखिएगा। ओके, एसिनापाइन याद रखिएगा, lithium carbonate, sodium valproate, carbamazepine. Okay, कम से कम दो तीन जरूर याद रखिएगा हर एक में। ओके, मूड स्टेबलाइजर में लिथियम कार्बोनेट, सोडियम वैल्प्रोएट और कार्बामेजापाइन याद रखिएगा। ओके, अब आता है एंटीसाइकोटिक, और एंटीसाइकोटिक को हम लोग न्यूरोलेप्टिक ड्रग भी कहते हैं, पता होनी चाहिए। एंटीसाइकोटिक ड्रग का इस्तेमाल साइकोटिक मनोरोग जैसे स्किजोफ्रेनिया के लिए किया जाता है। साथ ही यह drug bipolar disorder, bipolar disorder क्या होता है पता होना चाहिए, जिसमें आपके मेनिया का और डिप्रेशन का दोनों का लक्षण होता है, तो उसमें बाइपोलर डिसऑर्डर होता है। गंभीर मतलब सीवियर डिप्रेशन के इलाज में काम में ये सब आता है। इन ड्रग्स के उदाहरण है। तो एंटीसाइकोटिक जो कि साइकोटिक प्रकार के जो मानसिक रोग होता है ना, जैसे सिजोफ्रेनिया, मेनिया, बाइपोलर, गंभीर अवसाद, ये सब में एंटीसाइकोटिक का प्रयोग करते हैं। ओके, अब यह टाइपिकली, यह जो है टाइपिकली होता है, और एक जो होता है ए टाइपिकली और एक होता है सीधा टाइपिकली। तो एंटीसाइकोटिक हेलोपेरिडोल होता है। ओके, याद रखिएगा, ये जरूर याद रखिएगा, और खासकर ये जरूर याद रखिएगा कि जिसके लास्ट में I N लगा रहेगा समझिएगा कि वह मानसिक रोग की दवाई होगा और वह जो है एंटीसाइकोटिक प्रकार के होगा। तो हेलोपेरिडोल याद रखिएगा, और बाद बाकी I N E last में देखिएगा कि किस में है तो समझ जाइएगा। ओके, देख लीजिए सब में आई I N E लगा है ना, I N E I N E, तो ये लगा ही रहता है। ओके, बी नंबर में है एंटीसाइकोटिक है ए टाइपिकली, पहला था सीधा टाइपिकल और यहाँ पे है ए टाइपिकल। ओके, तो ए टाइपिकल में होता है एरिप्राजोल, एरिप्राजोल इसमें जरूर याद रखिएगा। ओके, तो ए हो गया आपका एंटीसाइकोटिक। दूसरा है, अब ए मैंने कुछ बता दिया, anti anxiety, anti depressant, mood stabiliser और एंटीसाइकोटिक, ये सब मैंने बता दिया उदाहरण सहित। कम से कम दवाई के नाम रटना ही हो, लेकिन दो तीन दवाई सब में जरूर रट लीजिएगा, क्योंकि उदाहरण सहित एग्जाम में पूछता है, पूछेगा तो। अब जो psychotherapy है, अब हम लोग दूसरा मेथड में आ गए मनोरोग के उपचार में। साइकोथेरेपी जो होता है इसमें मनोरोग का उपचार जो है दूसरा प्रमुख तरीका है। अब यह औषधि के बाद जो है दूसरा प्रमुख तरीका है, जिसमें जो साइकोथेरेपिस्ट होते हैं, मतलब जो मनोचिकित्सक होते हैं, वह मरीज को इरिलीवेंट तथा इलॉजिकल विचार प्रक्रिया को सकारात्मक व्यवहार व तार्किक सोच में बदलता है। अब psychotherapy ना ही कोई दवाई होता है और ना ही कोई मशीन होता है। psychotherapy यह एक थेरेपिस्ट होते हैं, ये चिकित्सक होते हैं, जो क्या करते हैं कि व्यक्ति को जो है समूह में रहकर उसके विचार को, व्यवहार को बदल कर, काउंसलिंग करके, इस सब करके जो है उसके व्यवहार को बदलने का प्रयास करते हैं लॉजिकली रूप से, समझ गए, जिसमें व्यक्ति को उसके अवगत कराते हैं रियलिटी से। तो ये चीज़ होता है, नहीं ये कोई दवाई होता है और नहीं कोई ये उपचार के कोई जो है आपके मशीन होता है। यह डॉक्टर जो है अपने विचारों से, अपने नॉलेज से व्यक्ति के अंदर इलॉजिकल और इरिलीवेंट जो है जो है प्रक्रिया उत्पन्न करके और पॉजिटिव व्यवहार और तार्किक सोच में बदलते हैं व्यक्ति जो मनोरोग से ग्रसित है, समझ गए। चलिए, psychotherapy के विभिन्न प्रकार निम्न हैं। अब अलग अलग प्रकार से किसी व्यक्ति को psychotherapy दिया जा सकता है। पहला है साइको एनालिसिस। साइको एनालिसिस का मतलब होता है कि व्यक्ति के मनो मन का विश्लेषण किया जाता है। कोई भी व्यक्ति है तो उसके मन का विश्लेषण जो है साइको एनालिसिस कहलाता है, समझ गए। व्यक्ति के मन का विश्लेषण करना ही साइको एनालिसिस होता है। ओके, कोई दिक्कत नहीं। चलिए, तो साइको एनालिसिस भी एक psychotherapy का प्रकार है। दूसरा है बिहेवियर थेरेपी, जिसमें व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन लाने का प्रयास किया जाता है, समझ गए। तो ये हो गया बिहेवियर थेरेपी। दूसरा है हिप्नोसिस व एब्रिएक्शन थेरेपी। एब्रिएशन थेरेपी या हिप्नोसिस थेरेपी जो होता है, इसमें हिप्नोसिस थेरेपी में व्यक्ति को जो है अनैच्छिक रूप से भी सुलाने का प्रयास किया जाता है। मान गए कोई व्यक्ति है, ठीक है, वह मनोरोग है, वह काफ़ी ज़्यादा बोल रहा है, रो रहा है, हंस रहा है, दुखी है, तो वैसे मानसिक रोगियों को अगर आप सुलाने का प्रयास कीजिएगा और वह अगर सो जाता है तो वह शांत रहेगा, समझ गए। लेकिन जैसे ही जगेगा उत्पात मचाएगा। तो हिप्नोसिस भी व्यक्ति को जो है न चाहते हुए भी सुलाने की एक उपचार है, जिसमें सुलाने की जो है किया जाता है बातें, नौटंकी एक प्रकार से कहिए तो, और यही हिप्नोसिस एक प्रकार के उपचार होता है।
सी बी टी है, सी बी टी जो होता है कॉग्निटिव थेरेपी होता है, समझ गए ना, कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी होता है, जो कि बिहेवियर थेरेपी का ही एक प्रकार है। कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी संज्ञानात्मक व्यवहार थेरेपी होता है। अंतर व्यक्ति थेरेपी इंटरपर्सनल थेरेपी होता है, व्यक्ति के उसके अंदर के जो है व्यक्तित्व को जो है दिखाया जाता है, इंटरपर्सनैलिटी थेरेपी होता है। फैमिली थेरेपी जिसमें व्यक्ति को उसके परिवार में ही रखकर जो है उसका इलाज किया जाता है। एंड समूह थेरेपी जो होता है व्यक्ति को समूह में दस बारह मरीजों को या चिकित्सक के समूह में रखकर उसका इलाज जो है उसे व्यवहार परिवर्तन किया जाता है। उसके बाद मिली थेरेपी भी दिया जाता है, जिसमें व्यक्ति के पर्यावरण का जो है परिवर्तन करके व्यक्ति को जो है उस पर्यावरण में उसे जो है तालमेल बैठाने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। तो यह सब जो है आपके बहुत सारे होते हैं। ऑक्यूपेशनल थेरेपी होता है, बिहेवियर थेरेपी होता है, मेलू थेरेपी, एवर्जन थेरेपी, बहुत सारे जो है आपके psychotherapy का प्रकार है। एक एक करके आप देखिएगा पता लगेगा। बाकी जो जो यहाँ पर दिया गया है सबको आपको लिख देना है। ओके, आगे चलते हैं। तीसरा है sometic therapy. Sometic therapy का मतलब होता है कि यदि ड्रग से भी और psychotherapy दोनों से कोई राहत मरीज को न होता है तो मरीज को सोमेटिक या यूँ कहा जाए ब्रेन स्टिमुलेट थेरेपी दी जाती है। ब्रेन स्टिमुलेट का मतलब होता है कि ब्रेन के जो न्यूरॉन होते हैं, जो तंत्रिका होते हैं, उसको जगाने का काम करता है, समझ गए, यह थेरेपी। तो व्यक्ति को अगर ड्रग भी प्रभावी ना हो, psychotherapy भी प्रभावी ना हो, ये दोनों प्रभावी ना हो तो मरीज को जो है तीसरा उपचार दिया जाता है, जिसे सोमेटिक थेरेपी या इसी को ब्रेन स्टिमुलेशन थेरेपी भी कहते हैं। ये उपचार तभी किए जाते हैं जब मरीज व उसके परिजन इस हेतु लिखित सहमति देते हैं। अब चूंकि जो sometic therapy होता है या ब्रेन स्टिमुलेशन होता है यह थोड़ा ज़्यादा जटिल होता है, इसमें जान भी जा सकता है पेशेंट को, तो इसके लिए यह तभी किया जाता है जब परिजन जो है मरीज का परिजन लिखित सहमति रिटन कंसेंट दे, तभी जाके यह sometic therapy दिया जाता है। अब sometic therapy देने के दो प्रकार है, दो है, देख लीजिए। पहला है ई सी टी। ई सी टी को इलेक्ट्रो कन्वल्सिव थेरेपी कहते हैं, समझ रहे हैं। इस थेरेपी में दो इलेक्ट्रोड के माध्यम से मस्तिष्क को इलेक्ट्रॉनिक शॉक दिया जाता है। इसका इस्तेमाल सीरियस डिप्रेशन में किया जाता है। अगर कोई पेशेंट बहुत ज़्यादा सिजोफ्रेनिया का है, उग्र है, काफ़ी खतरनाक है, अपने या दूसरे को मारने पर उतारू हो जा रहा है, न उस पर कोई दवाई असर कर रहा है, न psychotherapy का कोई असर हो रहा है, तो उस पेशेंट को sometic therapy में ई सी टी क्या करता है कि व्यक्ति को इलेक्ट्रिक करंट जो है, शॉक जो है ब्रेन में प्रवाहित किया जाता है मस्तिष्क में दो इलेक्ट्रोडों की सहायता से, और इससे इसका इस्तेमाल तब किया जाता है जब व्यक्ति सीरियस मेंटल इलनेस से ग्रसित हो या सीरियस डिप्रेशन में हो, तभी जाके ई सी टी का उपयोग किया जाता है, वरना नॉर्मल केस में इसका उपयोग नहीं किया जाता है, समझ गए।
दूसरा है sometic therapy में, जिसे टी एम एस कहते हैं, ट्रांसक्रेनियल मैग्नेटिक स्टिमुलेशन होता है। ट्रांसक्रेनियल, क्रेनियल ब्रेन के बोन होता है, समझ गए। मैग्नेटिक मतलब चुंबकीय और स्टिमुलेट मतलब जगाना, जागृत करना। टी एम एस यही होता है, ट्रांसक्रेनियल स्टिमुलेशन मैग्नेटिक, समझ गए। इस विधि में मस्तिष्क का जो नर्व, जो तंत्रिका ऊतक है, तंत्रिका कोशिका है, नर्व सेल, उसको स्टिमुलेट करते हैं। उसको स्टिमुलेट मतलब उसको उद्दीपित करते हैं, जगाते हैं। और ऐसा करने से चुंबकीय क्षेत्रों का इस्तेमाल जो है इसमें किया जाता है। अब ये जो होता है ना, इस विधि में मतलब टी एम एस में ट्रांसक्रेनियल ट्रांसक्रेनियल समझ गए ना, मैग्नेटिक स्टिमुलेशन, इसमें होता यह है कि इसमें ब्रेन में जो स्टिमुलेट दिया जाता है वह एक चुंबकीय प्रकार का होता है, चुंबकीय क्षेत्र का इस्तेमाल करके। अब जैसे ही चुंबकीय क्षेत्र का ब्रेन पर इस्तेमाल किया जाता है तो वह नर्व सेल को क्या करता है, उद्दीपित कर देता है, जगा देता है, समझ गए। और यही जो है हमारा दो प्रकार के sometic therapy होता है, जिसमें एक ई सी टी है और एक टी एम एस है। ओके, तो इस प्रकार से मैंने आपको डिटेल से तीनों बता दिया। नीचे जो लोग इंग्लिश में देखने वाले हैं इंग्लिश में देख सकते हैं, आपके लिए टोटल इंग्लिश में दिया गया है। एग्जाम्पल के साथ ड्रग थेरेपी वाला में एग्जाम्पल एक एक दो दो जरूर लिखिएगा, नहीं लिखिएगा तो गलत हो जाएगा, समझ गए। और बाकी नर्स का अगर भूमिका पूछेगा तो नर्स की भूमिका लिख दीजिएगा कि एक साइकोटिक मरीज के, एक साइकोसिस मरीज को अगर आप दवाई देंगे साइकेट्रिक वाला, तो उसमें क्या क्या आप भूमिका निभा सकते हैं उसको लिख दीजिएगा, क्योंकि नर्स की भूमिका आप हमेशा देखते आ रहे हैं, तो इसको यहाँ भी समझाना सही बात नहीं है। ओके, चलिए हम आपसे विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे कल अगले टॉपिक के साथ अगले सब्जेक्ट में। तब तक के लिए धन्यवाद।